एक बड़ी खबर भी हम आपको दे दे कि 18 नवंबर कर नई दिल्नी रेलबेस टेशन पर फ्लाटफॉर्म टिकेट की बिद्री नहीं होगी फ्लाटफॉर्म टिकेट को नहीं बेचा जाएगा ताकि जो फिर है उसे लेत्रड किया जाए जो लोग सफर के लिए आ रहे हैं वो आ सके लेकिन बाती लोग जिनके पास कोई टिकेट नहीं है उस ट्रेन में सवार होने का वो सब उस प्लाटफॉर्म पर जाकर वहां भी नहीं बड़ा पाएं ये बड़ा निरणाय लिया गया कि आपको दिखाने के कोशिश करते हैं ये जेनरल डबे की टिकेट लेने के लिए लोगों की लाइन लगी हुई है और व्यवस्ता आप देख सकते हैं रेल्वी स्टेशन पर किस तरीके से यहां पर लाइनों में लोग खड़े हैं ज्यादा तर ट्रेने यहां से दिल्ली से होते हुए बिहार की तरफ जाएंगी और इन्ही ट्रेन्स को लेकर सबसे ज्यादा रश भी है अब कितने समय से यहां खड़े हैं टिकेट लेने के गड़े हैं बहुत भीड होती है जादा भीड इस टाइम के भी चल रही है जेनरल डिपा बढ़ाई है बहुत भीड चलता है जेनरल में कितना बढ़ाना चाहिए खम से खम एक ट्रेन में छेब होगी होना चाहिए जेनरल में एकदम जाना पड़ता है ने मेडम हम लोग गरीब आदमी कहां से कराई है एसी टीकट पचीस सो वला यह हमारे कमकनी से तरफ से छुटी नहीं मिलता इसलिए हम लोग नहीं निकल पाते हैं कमकनी ड्वारे हम लोग फाचे पड़े रहते हैं हमने टीकट तीर महिना पहले करवाया अभी तक कनफर्म नहीं हुआ मैं यह देख लिजे कनफर्म नहीं हुआ जब पैसा होगा कमाएंगे तभी जाएंगे ना खाली हाथ थोड़े चल जाएगे दिल्ली के रेलर स्टेशन के आपके विज्वल दिखाना चाहूंगा कि जहां अच्छट परब के कारण लोग अपने घरों की तरफ पूच कर रहे हैं यहां गया ट्रेल है पर इस समय विज्वल में आप जो हलाव देख सकते हैं कि पॉब्लिक ट्रांस्पोट सिस्टम रेलवे पर किस तरीके का भोज पड़ा हुआ आप देख सकते हैं कैसे स्टेंपड हो रखा है यहां पर आते हैं तो फूचता है कि भाई आपको अगर जर्वेशन करवाना है कंफर्म टिकर करवाना है तो आप करवा सकते हैं आपको दूगना पैसा लगेगा तो फूल बताता है